Hello crushers, welcome to day 40। आज हम दो चैप्टर्स को कंप्लीट कर देंगे। एटॉमिक स्ट्रक्चर के बेसिक्स और हिस्ट्री तो हमने कल वाले वीडियो में ही देख ली थी। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं atomic spectra से। बहुत सारे क्वेश्चंस इसमें पूछे जाते हैं और फिर हम देख लेंगे hydrogen spectra, जो हमारे पास बहुत सारी सीरीज़ है, लाइमन, बामर, पाशन। फिर हम देख लेंगे छोटे मोटे और भी जो टॉपिक्स होते हैं, जैसे atomic recoil क्या होती है, एक्सरेज क्या होते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट, उसमें कंटिन्यूस एक्सरेज एंड हमारे पास कैरेक्टरिस्टिक एक्सरेज, दोनों को अच्छे से समझेंगे। मोस्लेज लॉ क्या कहता है एक्सरेज के बारे में, उसका भी एक एग्जांपल आज सॉल्व करने वाले हैं। फिर हम स्टार्ट कर देंगे nuclei. Nuclei में सबसे पहले न्यूक्लियर साइज यानी कि nuclear radii हम देखने वाले हैं, डेंसिटी वहाँ पर देख लेंगे। उसके बाद हम आ जाएंगे बाइंडिंग एनर्जी, मास डिफेक्ट क्या होता है, बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन क्या होती है और किस तरीके से हमारे पास वो स्टेबिलिटी वाला ग्राफ आता है, ये सारी चीज़ें आज हम समझने समझने वाले हैं। बहुत सारे इसके एग्जाम्पल्स देखेंगे। फिर हम देखेंगे अल्फा बीटा गामा डिके क्या होता है, उसमें मास डिफेक्ट को किस तरीके से लिखा जाता है, कहाँ पर वो दो मास ऑफ इलेक्ट्रॉन वाला जो झोल होता है, सब कुछ आज डिटेल में समझ लेंगे। एंड फिर हमारा लास्ट टॉपिक आने वाला है radioactivity, किस तरीके से एक्टिविटी को मेजर किया जाता है, हाफ लाइफ क्या होती है, मीन लाइफ क्या होती है, इसके बहुत सारे एग्जाम्पल्स करने वाले हैं। फिर हम देखेंगे अगर हमारे पास parallel disintigration होते हैं तो क्या होता है, प्रोडक्शन के साथ डिसइंटीग्रेशन होता है तो क्या होता है, और अगर हमारे पास सक्सेसिव इंटीग्रेशन हो जाते हैं तो किस तरीके के क्वेश्चंस वहाँ पे बन सकते हैं। सारी सारी चीज़ें आज कवर कर लेंगे। वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है क्योंकि आज हमें इस कोर्स को कंप्लीट करना ही है। इसके बाद बस सेमीकंडक्टर्स एंड एरर्स बच जाएगा। तो I hope आपको इस वीडियो के बाद कोई डाउट नहीं बचेगा। इस वीडियो के बाद आपको कोई और वीडियो को देखने की ज़रूरत नहीं है। मेरा नाम Vikrant Kirar है, मेरी पेंसिल उछल उछल के थक गई है, इसलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। bohr's atomic model, इसमें हम देखते हैं कि हमारे पास एक न्यूक्लियस होता है, इलेक्ट्रॉन्स के चारों ओर चक्कर लगाता है। इलेक्ट्रॉन अलग अलग ऑर्बिट में चक्कर लगा सकते हैं। इन ऑर्बिट के कुछ नाम दे देते हैं, जैसे इसकी एन की वैल्यू वन है, इसके लिए एन की वैल्यू टू है, इसके लिए एन की वैल्यू थ्री है। अब इलेक्ट्रॉन को एनर्जी कैसे दी जाती है? इलेक्ट्रॉन को एनर्जी दी जाती है एक फोटॉन के जरिए। फोटॉन आएगा, इलेक्ट्रॉन एनर्जी एब्जॉर्ब करके ऊपर भी आ सकता है, फिर यहाँ से वो नीचे जाएगा तो उसमें से कुछ और दूसरा फोटॉन निकलता है। इस तरीके की चीज़ें होती है। यहाँ पर एक चीज़ जो हमें समझने की है कि यहाँ पर हमारे पास किसी भी इलेक्ट्रॉन की टोटल एनर्जी की जो वैल्यू होती है वो होती है minus thirteen point six, thirteen point six Z square upon N square electron volt. ये फील करने की कोशिश करो, ये नेगेटिव क्यों है। देखो यहाँ पर एटम का ये न्यूक्लियस था और इलेक्ट्रॉन मान लो अगर इनफाइनाइट डिस्टेंस पे है तो उसको हम बोलते हैं कि वहाँ पे उसकी पोटेंशियल एनर्जी ज़ीरो है। और प्लानिटरी मोशन में भी हमने पढ़ा था जब ये पास आता है तो इसके ऊपर यही वाला जो अट्रैक्टिव फोर्स है वो वर्क कर रहा है, तो उसकी एनर्जी एक्चुअली फिर यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाती है। तो अगर इसकी एनर्जी उतनी ही रहेगी तो फिर ये वापस दूसरी तरफ इस तरफ जा सकता है। अगर इसकी टोटल एनर्जी नेगेटिव होती है तभी ये वहाँ पर बाउंड रहता है, वो यहाँ से इन्फिनिटी तक जा नहीं सकता। तो मान लो हमारे पास एक इलेक्ट्रॉन है जो यहाँ पे घूम रहा है, उसकी एनर्जी हम इस तरीके से निकालते हैं, कुछ मान लो नेगेटिव 3.4 वैल्यू आ जाएगी उसकी, 3.4 electron volt, let's say for example.
अगर मुझे उसको इनफाइनाइट तक फिर से ले जाना है तो मुझे इतनी ही एनर्जी देनी पड़ेगी। उसको हम क्या बोलते हैं कि भाई हमने इसको आयोनाइज कर दिया, तो हमारे पास एक टर्म आ जाती है ionization energy. Ionization energy, ionization में क्या होता है हमारे पास एन से उसको हम n is equal to infinity तक भेज देते हैं और इसकी वैल्यू आप यहीं से कैलकुलेट कर सकते हो। इन्फिनिटी पे जाकर के पोटेंशियल एनर्जी बेसिकली हमें जीरो माननी होती है, तो जो भी ये वैल्यू है मैग्नीट्यूड वही आयोनाइजेशन एनर्जी के बराबर हो जाता है। इसी को एक और नाम से हम जाने जाते हैं कि अगर हमारे पास कोई भी एटम है उसके अलग अलग कॉन्स्टिट्यूएंट्स को अलग अलग कर दो, है ना, तो उसको क्या बोलते हैं, बाइंडिंग एनर्जी। तो इसी को बाइंडिंग एनर्जी भी बोला जाएगा, है ना, बाइंडिंग एनर्जी, क्योंकि यहाँ पर दो ही हमारे पास कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं ना, एक ये हमारा न्यूक्लियस है, एक इलेक्ट्रॉन है। अगर हमारे पास यहाँ पे दो तीन इलेक्ट्रॉन होते तो बाइंडिंग एनर्जी में हर एक को इनफाइनाइट पे ले जाते तो जो एनर्जी देनी पड़ती वो आती, लेकिन क्योंकि यहाँ पे एक ही इलेक्ट्रॉन था हमारे पास तो उसको लेके जाओ तो उसको आयनाइजेशन एनर्जी भी वही हो जाएगी, बाइंडिंग एनर्जी भी वही कहलाएगी। तीसरी चीज़ हमारे पास यहाँ पे एक और चीज़ होती है excitation energy. Excitation energy, excitation energy में क्या होता है, एन वन से लेकर के एन टू तक अगर भेजोगे तो एक्साइटेशन एनर्जी हो जाएगी। फील करने की कोशिश करो, लोअर ऑर्बिट में है इलेक्ट्रॉन, उसको अगर हायर ऑर्बिट में भेजना है तो उसको हमें कुछ एनर्जी देनी पड़ेगी, और अगर वो हायर से लोअर पे जंप करता है तो वो कुछ इलेक्ट्रॉन से एनर्जी ऐसे इस तरीके से निकाल देता है फोटॉन की फॉर्म में, और इसी पे बेस्ड आधी से ज़्यादा एग्जाम्पल्स क्वेश्चंस यहाँ से पूछे जाते हैं। किसी भी हाइड्रोजनिक एटम के लिए हमारे पास जो टोटल एनर्जी होती है वो कितनी होती है, minus thirteen point six Z square upon N square. अगर z की वैल्यू मैं वन रख दूँ तो हमारे पास हाइड्रोजन एटम आ जाता है। उसके लिए हम energy levels की वैल्यू बता सकते हैं कि कितनी एनर्जी है। जैसे n की वैल्यू आप वन रख दोगे तो वो ग्राउंड स्टेट आ जाएगा, n is equal to one is ground state. इसके लिए हमारे पास वैल्यू आती है minus thirteen point six electron volt. N की वैल्यू वन रखते ही हमारे पास, सॉरी टू रखते ही हमारे पास फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट आ जाती है, या फिर इसको सेकेंड ऑर्बिट बोलेंगे। ऑर्बिट सेकेंड है, एक्साइटेड स्टेट फर्स्ट है, ग्राउंड से ऊपर फर्स्ट, ठीक है। तो इस तरीके से हमारे पास उसकी वैल्यू आती है minus three point four electron volt. फिर आप वैल्यूज़ रखते जाओगे तो आपको वैल्यूज़ मिलती जाएंगी। यहाँ पर इतनी वैल्यूज़ तो आपको डेफिनेटली याद होनी चाहिए, minus thirteen point six, minus three point four, minus one point five one, minus का पॉइंट एट फाइव, माइनस का पॉइंट फाइव फोर। और इनके डिफरेंसेस भी आपको याद होने चाहिए। जैसे ये बहुत इंपॉर्टेंट है ट्वेल्व पॉइंट वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ये है टेन पॉइंट टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट, और ये हमारे पास वन पॉइंट एट नाइन, ये point six six electron volt. बाकी फिर आप कैलकुलेट कर सकते हो, बहुत सारे कॉम्बिनेशन बन रहे हैं यहाँ पर, इसलिए सारे याद मत करना, लेकिन इतने तो आपको याद होने ही चाहिए। ऑलराइट, इसी एनर्जी गैप आपसे बात करी जाएगी कि यार किन्हीं भी दो लेवल के बीच में एनर्जी गैप बताना है आपको, तो कैसे बताओगे? या तो आपको ये वैल्यूज़ डायरेक्टली याद हो, रटी हुई हो, तो आप तुरंतली इनको सब्ट्रैक्ट कर सकते हो, तुरंतली, <laughs> तो उससे आपको तुरंत आंसर मिल जाएगा। या फिर आपको हमेशा इस तरीके से फॉर्मूले में रखना पड़ेगा कि भाई एनर्जी का जो डिफरेंस है वो minus thirteen point six Z square one upon N one square minus one upon N two square electron volt इस तरीके से आ रहा है। अच्छा, यहाँ पर जो एनर्जी है इसको हम क्या लिख सकते हैं, एच सी अपॉन लेमडा इस तरीके से। तो फिर ये एच सी को आप दूसरी तरफ इस तरीके से ले जाते हो तो हमारे पास बेसिकली यहाँ पर इस तरीके से वेवलेंथ का फॉर्मूला जाता है, one upon wavelength is equal to R, जो कि एक नया कांस्टेंट बन गया है ना, ये यहाँ से इधर वैल्यू जाएगी कुछ तो इसकी वैल्यू आने वाली है। Z square as it is है, one upon N one square one upon N two square ये है। और ये जो कांस्टेंट होता है इसको बोलते हैं हम रिडबर्ग कांस्टेंट, इसकी वैल्यू होती है one point one into ten raise to power seven per metre. Per metre देखो यहाँ पे भी पर मीटर है इस तरफ वन अपॉन लेमडा यानी कि, और ये भी पर मीटर इस तरीके से आ रहा है, इनका कोई डायमेंशन नहीं होगा। वेवलेंथ अगर आपको पता करनी है यहाँ से इलेक्ट्रॉन वोल्ट पता कर सकते हो आप। अगर आपको एनर्जी पता चल चुकी है तो आप वेवलेंथ इस तरीके से निकाल सकते हो। यहाँ से अगर इलेक्ट्रॉन ने जंप मारी है तो कुछ एनर्जी लूज करेगा, कितनी लूज करेगा यहाँ से पता करो, उसकी वेवलेंथ कितनी होगी वो यहाँ से पता कर लो, ठीक है। बहुत ही ईजी वैल्यू है ये। अच्छा, इसमें एक तरीके के सवाल पूछे जाते हैं कि मान लो हमारे पास electron N is equal to three पे था तो वो कितने तरीके की वेवलेंथ रिलीज़ कर सकता है। तो या तो वो डायरेक्ट आ जाएगा, इसके करस्पॉन्डिंग हमारे पास एक निकलने वाली है, या फिर वो यहाँ से यहाँ तक आ जाए तो दूसरी ये वेवलेंथ आएगी, और यहाँ से यहाँ आ जाए तो तीसरी यहाँ पर आएगी। तो हमारे पास टोटल तीन हमें वेवलेंथ देखने को मिल सकती है। फिर उसके बाद अगर वो यहाँ था तो यहाँ से अब देखो आप बहुत सारे कॉम्बिनेशन बन सकते हैं, इस तरीके से भी वो जा सकता है, या फिर ऐसे आ जाएगा, फिर ऐसे आ जाएगा, या फिर ऐसे आएगा और फिर ऐसे आएगा। तो अब इस तरीके से बहुत सारे कॉम्बिनेशन बन जाते हैं। तो इसका एक सिंपल सा फॉर्मूला है भाई, इसमें से किस तरीके से देखो कि कितने बनने हैं, तो इसकी वैल्यू आ जाती है एन सी टू, है ना, और इसकी वैल्यू आती है N into N minus one divided by two. तो ये भी आपको पता होना चाहिए, इस पर भी बेस्ड क्वेश्चन आ जाते हैं। ओके, अब यहाँ से देखो आपके पास energy level का गैप आ जाएगा। सवाल आपसे कैसे पूछे जाएंगे, अच्छा ये जो लाइट निकली है ये विजिबल है, इंफ्रारेड है या फिर अल्ट्रावायलेट है। तो मान लो इन दोनों के बीच का जो एनर्जी गैप है वो कितना आता है, one point eight nine electron volt आ रहा है। क्या आप चुटकियों में देखते ही बता सकते हो ये कौन सी है? तो देखो हमें यहाँ पे स्पेक्ट्रम पता होना चाहिए। हमारे पास वेवलेंथ की टर्म में बात करोगे तो सात सौ नैनोमीटर पे रेड होती है, लगभग चार सौ नैनोमीटर पे वॉयलेट होती है हमारे पास, मोटा मोटी रफ आइडिया ही है। अगर एनर्जी की टर्म में बात करोगे तो वन पॉइंट एट इलेक्ट्रॉन वोल्ट पे हमें रेड मिलती है और three point one electron volt पे हमें वॉयलेट मिल जाती है। इसके बीच में अगर कोई भी रेडिएशन है तो हम बोलेंगे वो हमें विजिबल होगी, बाकी नहीं होगी। जैसे यहाँ पर अगर one point eight nine electron volt energy का डिफरेंस है तो वन पॉइंट एट नाइन वो यहाँ कहीं पे आता है हमारे पास, है ना। तो यहाँ पर हमें कुछ वेवलेंथ देखने को मिलेगी, इससे इस तरफ है ना वो, तो यहाँ पर हमें रेड लाइट यहाँ पर देखने को मिलेगी। अगर ये वाली की बात करें, टेन पॉइंट टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट की बात करें, तो वो एक्चुअली बहुत ज़्यादा इधर हो जाता है, तो फिर अल्ट्रा वायलेट हमको देखने को मिलेगी, देख नहीं पाएंगे हम, कुछ मशीन लगा के डिटेक्ट करना पड़ेगा। इसलिए ये वैल्यूज़ भी याद होनी चाहिए, ये भी याद होनी चाहिए, आप चुटकियों में आंसर निकाल पाओगे।
A hydrogen-like atom emits radiation of frequency 2.7 into 10 raised to power 15 hertz when it makes transition from n is equal to 2 to n is equal to 1. The frequency emitted in a transition from n is equal to 3 to n is equal to 1 will be. तो यहाँ पे देखो हमें एक्चुअली फ्रीक्वेंसी निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, हम रेशियो से भी काम चला सकते हैं। जैसे क्या करना है हमें, देखो एनर्जी का जो गैप होता है डेल्टा ई है ना, इलेक्ट्रॉन के energy levels का गैप, उसको मैं क्या लिख सकता हूँ, minus thirteen point six Z square one upon N one का square minus one upon N two का स्क्वायर, ठीक। और इसी को अगर मैं इक्वेट कर दूं, एनर्जी किसके बराबर होती है, वो होती है एच टाइम्स न्यू। तो frequency is proportional to one upon N one का square minus one upon N two का स्क्वायर। क्योंकि जेड मुझे नहीं पता है तो मैं यही इक्वेशन दो बार लिखूंगा, दोनों को डिवाइड कर दूंगा तो ये कांस्टेंट वाले पार्ट तो इस तरीके से कट जाएंगे, हमारे पास फ्रीक्वेंसी का रेशियो आ जाएगा। वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इसका करेक्ट आंसर है बी। सॉल्व करना शुरू करते हैं। देखो यहाँ पर मैं यही इक्वेशन दो बार लिखूंगा और दोनों बार में एक बार न्यू वन आ जाएगा, एक बार न्यू टू आ जाएगा, और फिर दोनों को डिवाइड करूंगा तो ये जो कॉमन वाली चीज़ें हैं एच एंड ए, ये सारी की सारी चीज़ें कट जाएंगी। तो मैं डायरेक्ट लिख सकता हूँ। अब देखो nu one upon nu two की जो वैल्यू होगी, न्यू वन क्या चीज़ है, टू से वन के बीच का ट्रांजिशन है, तो उसकी वैल्यू आ जाती है वन अपॉन वन का स्क्वायर माइनस वन अपॉन टू का स्क्वायर, और डिनोमिनेटर में हमारे पास आ जाएगा क्या चीज़ आने वाली है, ये आ जाएगा वन अपॉन वन का square minus one upon three का स्क्वायर। अब यहाँ पे कुछ लोगों को डाउट उठता है कि भाई आपने टू को पहले क्यों नहीं लिखा, वन को क्यों नहीं लिखा। यहाँ पे मैं चाहता हूँ कि ये वाली वैल्यू पॉजिटिव रहे, ये वाली भी पॉजिटिव रहे, है ना। तो अगर दोनों नेगेटिव भी हो जाती तो माइनस माइनस दोनों का कट जाना था, तो उससे ज़्यादा इतना फ़र्क पड़ता नहीं, आपको समझ में आना चाहिए। अगर इनसे हमारे पास इलेक्ट्रॉन निकला है तो एनर्जी गैप पॉजिटिव होना चाहिए। यहाँ पर ये जो एनर्जी का गैप है, मुझे कहीं ना कहीं इसकी वैल्यू पॉजिटिव चाहिए, तभी हमारे पास आंसर आएगा, करेक्ट, क्योंकि फ्रीक्वेंसी नेगेटिव नहीं हो सकती। खैर उससे ज़्यादा फर्क पड़ेगा नहीं। यहाँ पे अब मैं सॉल्व करना चालू करता हूँ। न्यू वन की वैल्यू मुझे पता है कितनी है, two point seven into ten to power fifteen. यहाँ से मेरे पास न्यू टू की जो वैल्यू आ जाती है वो आ जाती है न्यू वन यानी कि two point seven into ten to power fifteen multiplied by one minus one by nine divided by one minus one by four, और इसकी जो वैल्यू आ जाएगी इसको सॉल्व करो, two point seven into ten to power fifteen, ये कितना हो जाता है हमारे पास one minus eight upon nine, denominator में आ जाएगा थ्री अपॉन फोर, फोर ऊपर चला जाएगा और हमारे पास इस तरीके से हो जाएगा into eight into four upon three into nine. यहाँ से इसको मैं लिख सकता हूँ two point seven multiplied by thirty two upon twenty seven into ten raise to power fifteen. अभी देखो टू पॉइंट सेवन है, पहली बात तो ten raise to power fifteen का हमें कुछ ऑर्डर देखने को मिल रहा है। टू पॉइंट सेवन से मल्टीप्लाई करो आप, ये वन से थोड़ी सी बड़ी चीज़, तो टू पॉइंट सेवन से वो बढ़ करके हो जाएगा कितना, थ्री पॉइंट टू हो जाएगा। तो इसलिए अप्रॉक्सीमेटली मैं इसकी वैल्यू बोल सकता हूँ three point two into ten raise to power fifteen hertz and B becomes our correct answer. Emission and absorption spectra. तो देखो इसमें होता क्या है, हमारे पास दो तरीके के स्पेक्ट्रम होते हैं। एमिशन स्पेक्ट्रम को समझते हैं। एमिशन का मतलब हो गया हमारे पास कोई एटम है जो कुछ एमिट कर रहा है। एमिट कब करेगा, जब इलेक्ट्रॉन हायर लेवल से नीचे ट्रांजिशन करता है, तो इस तरीके से उसमें से कुछ एमिशंस होते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास मान लो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन था, तो वो कौन कौन सी लाइट हमें देखने को मिल सकती है। मान लो वो यहाँ से यहाँ पे गिरता है तो हमें एक वेवलेंथ देखने को मिलेगी। फिर उसके बाद वो यहाँ से यहाँ गिरेगा तो भी हमें एक वेवलेंथ देखने को मिलेगी, या फिर तीसरा वो यहाँ से फिर यहाँ आ सकता है। तो इस तरीके से आप देखते हो बहुत सारी हमें वेवलेंथ देखने को मिलेंगी। ये भी एक वेवलेंथ आ जाएगी, फिर उसके बाद वो यहाँ से नीचे आएगा, है ना। और कौन सी हो सकती है, और हो सकती है यहाँ से यहाँ पे आ रहा है तो ये निकल जाएगी, या फिर यहाँ से डायरेक्टली वो यहाँ आ रहा है, ये भी एक निकल जाएगी, या फिर लास्ट हो सकती है यहाँ से डायरेक्ट ही पूरा नीचे तक आ गया। देखो इतनी सारी वेवलेंथ हमें देखने को मिल रही है। टोटल नंबर ऑफ लाइंस कितने को देखने को मिलेंगी, वो होती है हमारे पास एन सी टू, या फिर उसी को लिख सकते हैं हम N into N minus one divided by two. अब इसमें हमारे पास ब्लैक स्ट्रिप होती है इस तरीके से। ब्लैक स्ट्रिप नहीं, बेसिकली अगर मैं देखूं कि कौन कौन सी वेवलेंथ वहाँ पर अवेलेबल है, है ना, जो जो अवेलेबल होती है वो वेवलेंथ हमें इस तरीके से वहाँ पे मार्क होके दिख जाती है। यार यहाँ कुछ है, यहाँ कुछ है, यहाँ पे कुछ है, यहाँ पे कुछ है, है ना। इस तरीके से हमको चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। तो हमें इस तरीके का स्पेक्ट्रम दिखता है, अंधेरे में कुछ अलग अलग वेवलेंथ देखने को मिलती है। फिर आता है हमारे पास एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम। एब्जॉर्प्शन किस तरीके से होगा, देखो हमारे पास एक एटम है और इस एटम में हम अगर इस तरीके से लाइट डालेंगे तो हमारे पास हर वेवलेंथ की लाइट है और उसमें से कुछ वेवलेंथ एब्जॉर्ब कर लेगा, बाकी तो सारी की सारी इधर निकल जाएंगी, है ना। कुछ यहाँ से गायब हो जाएंगी। एब्जॉर्ब कर लेगा तो वो यहाँ से इस तरीके से ऊपर चला जाएगा, ऊपर जाएगा तो फिर नीचे आएगा, तो अब वो नीचे आएगा तो वो फिर से सेम वेवलेंथ निकल सकती है, लेकिन वो इधर उधर कहीं भी जाएगी, हमारे पास यहाँ पे देखने को नहीं मिलती है। तो इसलिए हमें कुछ वेवलेंथ कम मिलेंगे। हम यहाँ से सारी वेवलेंथ को इस तरीके से भेजते हैं, दूसरी तरफ हमें कुछ वेवलेंथ कम दिखाई देती है। तो यहाँ पे हमारे पास दूसरी तरफ पूरा का पूरा वाइट इस तरीके से स्पेक्ट्रम दिखता है, माइनस सम ब्लैक लाइंस, है ना, इस तरीके से इसमें हमें ब्लैक लाइंस। ब्लैक लाइंस इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अगर वैसे तो विजिबल रेंज में होगा तब ब्लैक और वाइट की आप बात करोगे, लेकिन अल्ट्रा वायलेट रीजन भी है, तो यहाँ अल्ट्रा वायलेट चल रही थी लेकिन एक अल्ट्रा वायलेट गायब है। इस तरीके से आप उसको समझो, है ना। इस तरीके से हमको ब्लैक लाइंस लिखना नहीं चाहिए, पर लाइंस गायब होती हैं। अब इसमें एब्जॉर्प्शन किस तरीके से हो सकता है? मान लो हमारे पास ग्राउंड स्टेट में था, तो ग्राउंड स्टेट से या तो हम ऊपर जा सकते हैं, है ना, हमारे पास ये वाला गायब हो जाएगा, या फिर दूसरी कौन सी गायब हो जाएगी जो ग्राउंड स्टेट से मैं सेकंड तक जा सकता हूँ, या फिर मैं ग्राउंड स्टेट से थर्ड तक जा सकता हूँ। इस तरीके की चीज़ें देखने को मिलेगी। ये नहीं होगा कि टू से हम ऊपर चले गए, पॉसिबिलिटी उसकी भी है, पर इलेक्ट्रॉन टू में है और उसी टाइम उसने दूसरी भी एब्जॉर्ब कर ली, उसकी प्रोबेबिलिटी बहुत ही कम होती है। इसलिए हमारे सिर्फ ग्राउंड से ऊपर तक जाने वाली को ही देखते हैं, यहाँ से ऊपर जाने वाली हमें बहुत ही कम देखने को मिलती है। ये हो जाता है हमारा absorption spectra. If six different wavelengths photons are present in emission spectrum, how many different wavelength photons are absorbed in absorption spectrum? बहुत ही अच्छा ये सवाल है। देखो कैसे हमारे पास सिक्स डिफरेंट वेवलेंथ है एमिशन स्पेक्ट्रम में। एमिशन में क्या होता है हमारे पास, देखो उस तरीके से नीचे गिरती हैं चीज़ें, और कितनी गिर सकती हैं उसकी हमारे पास एक कैलकुलेशन है, n into n minus one divided by two. इसकी वैल्यू हमें कितनी दी है कि सिक्स प्रेजेंट थे एमिशन में, दिस इज एमिशन. एमिशन में हमारा इलेक्ट्रॉन नीचे आता है तभी जो एटम है वो वेवलेंथ निकालता है, एमिट करता है। यहाँ से हमारे पास n की वैल्यू आ जाती है फोर इंटू थ्री अपॉन टू, यानी कि n is equal to four मुझे पता चल जाता है। अब इसका क्या मतलब हो कि एब्जॉर्प्शन में कितने थे, तो देखो एक्चुअली ऐसा हुआ होगा, हमारे पास एक एटम होगा, एटम के ऊपर से वाइट लाइट इस तरीके से गई होगी, वाइट लाइट की कुछ रेंज होगी, उस रेंज के कारण एक मैक्सिमम एन तक ये जा सकता है ना, मैक्सिमम एन तक हमारे पास इलेक्ट्रॉन एक्साइट हो जाएगा। फिर उसके बाद ये यहाँ से एमिट करेगा, कभी इधर करेगा, कभी इधर करेगा, कभी इधर करेगा, पर मान लो जहाँ पे भी वो स्क्रीन लगी हुई है तो यहाँ पर हमें एमिशन देखने को मिलेगा, एमिशन स्पेक्ट्रम देखने को मिलेगा। इधर हमें एब्जॉर्प्शन वाला दिख जाएगा, करेक्ट। एब्जॉर्प्शन वाले में क्या होता है, कुछ लाइंस मिसिंग होती हैं, ये सारी की सारी तो इस तरीके से चली जाएंगी, कुछ एक दो रह जाएंगी जिनको एब्जॉर्ब करके वो n is equal to four तक जा रहा है ग्राउंड स्टेट से। अब देखो सवाल उठता है, हमारे पास यहाँ पर ग्राउंड था, ग्राउंड से हम वन टू थ्री एंड फोर तक चले जाते हैं, है ना।
यहाँ से ग्राउंड से फोर तक भी मैं जा सकता हूँ, थ्री तक भी जा सकता हूँ, टू तक भी जा सकता हूँ, वन तक भी जा सकता हूँ। सिर्फ चार लाइनें एब्जॉर्ब हो रही होंगी, इसलिए हमारा जो करेक्ट आंसर हो जाता है वो है फोर। ये वाली एब्जॉर्ब नहीं होगी क्योंकि यहाँ से इलेक्ट्रॉन मान लो जंप होकर के यहाँ पे आया और वो यहीं पर है और तुरंत दूसरा भी वो एब्जॉर्ब कर ले, इसकी प्रोबेबिलिटी बहुत कम होती है, इसलिए उन सबको हमें कंसिडर नहीं करना होता है। ग्राउंड वाले का आंसर हमारे पास आ जाता है चार हमें मिलेंगी देखने को एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम में। कंपेयर करते हैं दो हाइड्रोजनिक एटम्स को, जैसे मान लो हमारे पास यहाँ पे एक हाइड्रोजन है, यहाँ पे हमारे पास हीलियम प्लस है, तो हीलियम प्लस के लिए Z की वैल्यू हो जाती है टू, यहाँ पर Z की वैल्यू होती है वन। तो देखो हमारे पास जो energy levels आते हैं, energy levels किस तरीके से आते हैं, total energy is equal to minus thirteen point six Z square upon N square. Values रखते आओगे अलग अलग एन की वैल्यूज़ के लिए, तो देखो यहाँ हमें जो रिजल्ट मिलता हुआ था minus thirteen point six electron volt, minus three point four, minus one point five one, minus point eight five, minus का पॉइंट फाइव फोर। फिर यहाँ पे इसके आगे आपको ध्यान रखने की ज़रूरत नहीं है। सिमिलरली हमारे पास यहाँ पे जो वैल्यूज़ आएंगी, देखो जेड स्क्वायर यानी कि टू का स्क्वायर यानी कि फोर का फैक्टर यहाँ पे आ जाने वाला है। जो भी ये वैल्यू है फोर से मल्टीप्लाई कर दो तो यहाँ पे हमारे पास वैल्यू कितनी आती है, minus fifty four point four electron volt. इधर आ जाएगी हमारे पास minus thirteen point six electron volt, यहाँ आएगा minus six point zero four electron volt, इधर आ जाएगा minus three point four into into नहीं यार इंटू तो कर दिया इलेक्ट्रॉन वोल्ट, और ये आ जाता है हमारे पास minus two point one six electron volt. अब ये सारी वैल्यूज़ आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन इसमें जिस तरीके के क्वेश्चंस बन सकते हैं वो देखो क्या है। यहाँ पर हमें इन दोनों के बीच का एक गैप दिखाई देता है ना, और आप देखोगे ये वाली जो वैल्यू है, जो हाइड्रोजन के ग्राउंड लेवल के एनर्जी लेवल है, वो हीलियम प्लस के फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट या फिर n is equal to two का एनर्जी लेवल देखो सेम है। यहाँ पर हम देखते हैं this is equal to this. Similarly मैं देखता हूँ ये माइनस थ्री पॉइंट फोर यहाँ पे n is equal to two पे आया है, यहाँ पे n is equal to four पे वही हमें थ्री पॉइंट फोर देखने को मिलता है इस तरीके से। तो अगर ऐसा आपको क्वेश्चन दिया जा सकता है कि भाई हमारे पास यहाँ से है ना हाइड्रोजन में अगर एक एलिमेंट इस तरीके से इलेक्ट्रॉन हमारा नीचे गिरता है तो हमारे पास कुछ लाइट निकलती है, टू से वन में जो लाइट निकलती है सेम लाइट हीलियम प्लस में हमें फोर से थ्री में देखने को मिलेगी। यहाँ पर से देखो, यहाँ से अगर ट्रांजिशन होगा तो सेम लाइट निकलती है। अब इसमें बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं। ऐसा बोला जा सकता है कि भाई हीलियम के कौन से ट्रांजिशन के कारण हमारा हाइड्रोजन का वन से टू तक एक्साइट हो जाता है, क्योंकि यहाँ से जो लाइट निकलेगी वो लाइट यहाँ पे एब्जॉर्ब हो सकती है, इसको इस तरीके से एक्साइट कर सकती है, या फिर घुमा फिरा करके बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ बनाए जा सकते हैं। समझने की बात क्या है, हाइड्रोजन में कुछ लेवल एग्जिस्ट करते हैं जो हीलियम में भी एग्जिस्ट करते हैं, तो इसीलिए क्वेश्चंस वहाँ बनाए जा सकते हैं।
हम लोग इंडिया रोड ट्रिप पे जा रहे हैं तो उसके लिए हमें एक फ्रिज मैग्नेट डिज़ाइन करना है। तो एक्चुअली मैं अपनी शादी के फ्रिज मैग्नेट को देख रहा था, ये मैंने बनाया था। देखो इसमें हमारी शादी गोवा में हुई थी तो गोवा का बीच है, बीच पे स्टारफिश होती है, नारियल पानी मिलता है। मैं कैमरा पसंद करता हूँ तो कैमरा है यहाँ पर। ये हील्स पल्लवी क्योंकि मॉडलिंग वगैरह में थी, हमने सबको जो लोग आए थे गेस्ट को हैट्स दी थी, वेलकम गिफ्ट और नारियल, तो ये भी है। किसी ने बियर भी पी होगी वहाँ बीच पर। हमारा ब्रास बैंड था शादी में, वो है, और पेड़ है, सन था, काफ़ी अच्छा मौसम था। किसी इज़ और हैशटैग किराड़ का की एंड सिरोही का सी, पल्लवी सिरोही मेरी वाइफ का जो नाम है। <laughs> तो मैं बस ये बताना चाह रहा हूँ कि जब मैं ये बना रहा था बहुत डिटेलिंग कर रहा था। देखो ये मेरी शेरवानी का कलर भी मैंने मैच किया, ये उसकी जो लहंगा था सेम कलर्स मैंने यहाँ पे भरे, सब अच्छे से बनाया। लेकिन लास्ट में जो एक्सप्रेशन बनाने की बारी आती है ना, मुझसे बने ही नहीं। तो सब कर लिया मैंने। <laughs> फिर मैंने अपने दोस्तों को भी, जो डिज़ाइनर दोस्त हैं उन सबको भेजा था कि यार मैंने ये बनाया है, तो मैंने उनको भी बोला यार प्लीज़ इसमें हेल्प कर दो। पर इवेंचुअली मैंने देखा यार इसको परफेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, जो भी है ये अच्छा लग रहा है और काम भी चल ही रहा है। और अब तो मुझे वो दिखाई भी नहीं देता कि यार एक्सप्रेशंस उतने अच्छे मैं नहीं बना पाया। तो पॉइंट इज़ आप भी अपनी तैयारी कर रहे हो, हर चीज़ को परफेक्ट करने के उसमें मत लगना, दैट्स ओके, थोड़ा बहुत चल जाता है ना। आगे बढ़ना ज़रूरी है लाइफ में, करते जाना ज़रूरी है। और आप बाद में आकर के चीज़ें चेंज कर सकते हो, जैसे मेरा मन करेगा तो अभी मैं दोबारा इस पर लगा सकता हूँ, but I know it will maybe it will not be worth it. हर जगह परफेक्शन नहीं करना चाहिए। आगे चलते हैं, ये ऐसे ही मैंने शेयर कर दिया आपके साथ। hydrogen spectrum, हमारे पास इलेक्ट्रॉन बहुत सारे ट्रांजिशन कर सकता है, उनके कुछ नाम हैं हमारे पास। जैसे अगर हमारे पास n is equal to one पर ट्रांजिशन होता है, कहाँ से होगा? कहीं से भी हो सकता है, इन्फिनिटी से हो, है ना, इस तरीके से हो सकता है भाई, इन्फिनिटी से आ रहा है या यहाँ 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 से आ रहा है। अगर n is equal to one पर गिर रहा है तो उसको बोला जाता है लाइमन सीरीज़। और इन सबकी एनर्जीज जो होती हैं वो इस तरीके से होता है कि ये लाइट यूवी रीजन में गिरती है। उसके बाद आता है हमारे पास दूसरी बामर सीरीज़। बामर सीरीज़ में हमेशा हमारे पास फाइनल स्टेज क्या होती है, एन इक्वल टू टू। वो कहाँ से आ सकती है? मान लो इन्फिनिटी से आ रहा है, अगर वो टू पे आ जाए तो भी ये बामर है, यहाँ से भी यहाँ पे आएगा तो भी बामर है, यहाँ से आएगा तो भी बामर है, यहाँ से भी आएगा तो भी हमारे पास बामर है। ठीक इसी तरीके से हमारे पास पाश्चन सीरीज़ होती है। अब देखो ये विजिबल रेंज में ये अल्ट्रावायलेट थी और ये इंफ्रारेड में है, तो इंफ्रारेड में हमारे पास देखो यहाँ से बेसिकली इन्फिनिटी से तीन पर गिरेगा, ये यहाँ से तीन पे गिरेगा, ये यहाँ से तीन पे गिरेगा, ये सब पाश्चन सीरीज़ है। सिमिलरली एन इक्वल टू फोर पे गिरेगा तो ब्रैकेट सीरीज़ होती है, एन इक्वल टू फाइव पे गिरेगा तो फंड सीरीज़ होती है, सो पी साइलेंट होता है। तो अलग अलग इन सीरीज़ के नाम दे दिए गए हैं, ये आपको याद होने चाहिए। अब यहाँ पर कुछ चीज़ें हमें पता होनी चाहिए, जैसे लाइमन सीरीज़ में हमारे पास जो भी वेवलेंथ होती है उसकी एक रेंज है हमारे पास, वो रेंज क्या है, लाइमन सीरीज़ है नाइन्टी से लेकर के वन ट्वेंटी नैनोमीटर तक, ये अल्ट्रावायलेट रीजन की रेंज है। बामर में हमारे पास रेंज आती है थ्री सिक्सटी से सेवन सॉरी सिक्स सेवेंटी तक नैनोमीटर, ये हमारे काम की है। और इसमें भी देखो थ्री सिक्सटी कौन सी होगी और सिक्स सेवेंटी कौन सी होगी, देखो बड़ी वेवलेंथ यानी कि छोटी एनर्जी, अगर वेवलेंथ बड़ी है इसका मतलब एनर्जी छोटी है। अगर मैं बामर की बात कर रहा हूँ यानी कि एन इक्वल टू टू पे टपकने वाले, और उसकी सबसे कम एनर्जी कौन सी है, ये वाली, फिर उसके बाद ये है, फिर उसके बाद ये है, फिर उसके बाद इस तरीके से आती जाएगी और आगे जाके के तो एनर्जी के डिफरेंसेस बहुत कम हो जाते हैं। तो हमारे पास मेनली हम तीन वेवलेंथ्स को याद रखेंगे। जो सबसे कम एनर्जी वाली होगी है ना, इसको हम बोलते हैं ये अल्फा है, नेक्स्ट वाली बीटा कहलाएगी, तीसरी वाली इस तरीके से गामा कहलाएगी। तो हमारे पास तीन बामर सीरीज़ में आप याद रख सकते हो। इसको बोला जाएगा एच अल्फा, वो होती है सिक्स सेवेंटी नैनोमीटर की, फिर आती है एच बीटा, वो होती है फोर हंड्रेड नैनोमीटर की, और फिर आती है एच गामा, वो होती है हमारे पास थ्री सिक्सटी नैनोमीटर। इनके कलर्स भी आप याद रख सकते हो, ये होती है वायलेट, ये होती है हमारे पास ब्लू, ये होती है हमारे पास रेड। याद रखना चाहो तो रख लो, लेकिन हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, किसी भी एन से टू पर गिरेगा तो वो बामर सीरीज़ है। सिमिलरली पाश्चन सीरीज़ क्या होगी, एन इज इक्वल टू थ्री पे गिरेगा, ये वन था, टू था, थ्री था। पाश्चन सीरीज़ में हमारे पास जो वेवलेंथ होती है वो किस रेंज की होती है, वो होती है एट ट्वेंटी से लेकर के वन एट एट ज़ीरो नैनोमीटर तक। इससे ज़्यादा चीज़ें आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है मेरे हिसाब से, तो ये भी नहीं याद रखोगे तो भी आपका काम चल जाएगा। ये वैल्यूज़ आपको याद होनी चाहिए। Nu one is the frequency of the series limit of Lyman series, nu two is the frequency of the first line of Lyman series and nu three is the frequency of the series limit of Balmer series. तो यहाँ पे हमें कुछ रिलेशन बताना बहुत ही अच्छा सवाल है। पहले तो एक चीज़ समझो कि हमारे पास यहाँ पर मैं इस तरीके से लेवल्स बना लूँगा। ये है मेरे लिए n is equal to one two three, है ना, ये कुछ वैल्यूज़ हैं। अब एक बात बताओ, लाइमन की बात कर रहे हैं यानी कि हमारे पास वन पर गिरेगी, अब यहाँ से भी गिर सकती है, यहाँ से भी, ये सब लाइमन सीरीज़ है। इनमें से पहला किसे बोलोगे और सीरीज़ लिमिट किसे बोलोगे? तो फर्स्ट हम इसको बोलते हैं सीरीज़ लिमिट, जो इन्फिनिटी से आ रही है उसको सीरीज़ लिमिट बोलते हैं। तो देखो न्यू वन की वैल्यू क्या है, सीरीज़ लिमिट ऑफ लाइमन। तो हमारे पास सीरीज़ लिमिट यानी इन्फिनिटी से जब इलेक्ट्रॉन यहाँ पर आकर के गिरेगा इससे जो हमारे पास रेडिएशन निकलता है वो उसकी फ्रीक्वेंसी होती है न्यू वन। इसी तरीके से आप न्यू टू और न्यू थ्री पता करो क्या चीज़ें हैं, उसके बाद इनमें से कोई एक रिलेशन सही रहने वाला है। वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इसका करेक्ट आंसर है ए। सॉल्व करना शुरू करते हैं। देखो हमारे पास nu two is the frequency of first line of Lyman. Lyman की फर्स्ट होगी जो यहीं से इस तरीके से आएगी, तो हमारे पास न्यू टू बना दो भाई, ये है मेरे पास न्यू टू, ठीक है। और न्यू थ्री क्या चीज़ है? Series limit of Balmer. Balmer क्या होता है? जो टू पर गिरता है, और सीरीज लिमिट की बात हुई यानी इन्फिनिटी से जब गिरेगा, इन्फिनिटी से गिरेगा यहाँ पर, ये निकलती है हमारे पास न्यू थ्री, न्यू थ्री। अब एक बात बताओ, इन्फिनिटी का एनर्जी लेवल तो होता है ज़ीरो, इसका भी कुछ एनर्जी लेवल है, इसका भी कुछ एनर्जी लेवल है। यहाँ से इलेक्ट्रॉन यहाँ पे आएगा तो लेट से उससे जो एनर्जी निकलती है वो होती है ई वन। क्या वो एनर्जी इससे जो निकली है और इससे जो निकली है दोनों की मिलाकर के होगी, क्योंकि टोटल एनर्जी तो इन दोनों के बीच में जो गैप है वो तो सेम है। यहाँ पर मैं लिख दूंगा E one is equal to E two plus E three. अब फोटॉन्स के लिए हमें पता है energy is proportional to frequency, तो यहाँ पर आ जाएगा nu one is equal to nu two plus nu three, और इसी को आप रीअरेंज करोगे तो nu one minus nu two is equal to nu three आ जाता है। A becomes our correct answer. अब यहाँ पर इसी का एक वेरिएशन हो सकता था, अगर वेवलेंथ की टर्म में आपसे पूछ लिया जाए तो क्या करोगे? तो देखो energy H C upon lambda होती है, इसी केस को आप लिख सकते थे one upon lambda one is equal to one upon lambda two plus one upon lambda three. अब इसी को रीअरेंज करके आपके पास सवाल क्या आ जाता है, यहाँ पे आ जाता, अगर ऑप्शन हो सकता था lambda one is equal to lambda two lambda three upon lambda two plus lambda three, इस तरीके के ऑप्शन दिए जा सकते थे, तो वो भी आपको सॉल्व करने अब आ चुके हैं। हमारे पास एक एटम है, इस एटम में कुछ ट्रांजिशन हुआ, इसके कारण इसमें से एक देखो लाइट निकलती है इस तरीके से, हमारे पास एक वेवलेंथ निकलती है लेमडा। अच्छा, पहले इनिशियली ये रेस्ट पे था हमारे पास एटम, अब इस तरह वेवलेंथ निकल गई, तो वेवलेंथ के हिसाब से हमारे पास देखो फोटॉन का मोमेंटम होता है, मोमेंटम की वैल्यू कितनी होती है, एच अपॉन लेमडा के बराबर। अब मोमेंटम हमेशा कंजर्व रहता है, इनिशियली सिस्टम रेस्ट पे था तो बाद में भी सिस्टम रेस्ट पे रहना चाहिए, इसका मतलब एटम को पीछे की तरफ कुछ वेलोसिटी मिलनी चाहिए। अगर एटम का मास है m, तो हमारे पास यहाँ पर मोमेंटम कंजर्वेशन से आ जाता है m into V is equal to h upon lambda, momentum conservation.
तो बेसिकली आपसे सवाल इस तरीके के भी पूछे जा सकते हैं कि एटम पहले इस तरीके से जा रहा था, उसकी वेलोसिटी थी दो मीटर पर सेकेंड लेट से, और फिर इस तरफ हमारे पास एक फोटोन निकल जाता है, तो इस तरफ कितना मोमेंटम में चेंज आएगा, इस तरीके के क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं। समझना क्या है, मोमेंटम कंजर्व कराना है और फोटोन का जो मोमेंटम होता है वो एच अपॉन लैम्डा होता है, दैट्स इट। कई बार सवाल में आपको बोला जाएगा बोर लाइक एटम है और उसके लिए इक्वेशंस डिराइव करो, तो उसको किस तरीके से कर सकते हैं। देखो बोर लाइक एटम का मतलब क्या है, इसमें हमें एक चीज़ का ध्यान रखना है कि एंगुलर मोमेंटम इज क्वांटाइज्ड। इससे हमें क्या चीज़ मिलती है, angular momentum is equal to N H upon two pi. ये हो गई हमारी पहली इक्वेशन। बोर मॉडल डेराइव करते समय हमने क्या देखा था कि जो सेंट्रीपिटल फोर्स होता है वो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स के बराबर होता है। तो हमने क्या देखा था, F centripetal is equal to, उसकी वैल्यू थी एफ इलेक्ट्रोस्टैटिक। अब सवाल में आपको बोला जाएगा कि यार इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स की जगह कुछ और फोर्स मैंने दे दिया, तो उसमें आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे फोर्स जो आपको दिया जाएगा वो फोर्स रेडियस का फंक्शन हो सकता है, है ना। तो फॉर एग्जांपल हमें दे दिया जाएगा जो भी वैल्यू दी गई है, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, M V R sorry M V square upon R, जो हमारा सेंट्रीपिटल फोर्स है उसको आपको F as a function of R इसके बराबर कर देना है। ये आपकी सेकंड इक्वेशन बन जाएगी। दो इक्वेशन आ गई तो अब आप कुछ भी डिराइव कर सकते हो। मोस्टली आपसे आर की वैल्यू पूछी जाएगी। एल क्या होता है हमारे पास, एल की वैल्यू होती है एम वी आर के बराबर, एंगुलर मोमेंटम है, this is M V R. पहली इक्वेशन ही ये, दूसरी इक्वेशन ये आप पता कर सकते हो। कई बार सवाल में ऐसा होगा कि आपको वैल्यू दे दी जाएगी कि भाई potential energy is a function of R, तो ऐसे केस में आप फोर्स कैसे पता कर सकते हो। ऐसे केस में देखो फोर्स वो भी एक आर का ही फंक्शन होगा और उसकी जो वैल्यू हो जाएगी वो जाती है minus del U upon del R. इस तरीके से आप निकाल सकते हो। तो अब आप कुछ भी जो भी पूछा गया आप उससे पता कर सकते हो। यही दो इक्वेशन हमें चाहिए होती है। इसका एक एग्जाम्पल कर लेते हैं। A particle of mass m moves in a circular orbit in a central potential field U as a function of r is u naught r की पावर फोर। तो देखो हमें दे दिया गया है u as a function of r is equal to u naught r की पावर फोर। क्या यहाँ से मैं सेंटर की तरफ वाला फोर्स निकाल सकता हूँ? फोर्स की जो वैल्यू हो जाएगी हो जाएगी minus del U upon del R. ठीक, इसे आप फोर्स की वैल्यू निकाल पाओगे। If Bohr's quantization conditions are applied, radii of the possible orbits Rn vary with n की पावर वन बाई अल्फा। तो क्वांटाइजेशन कंडीशन, क्या चीज़ क्वांटाइज होती है भाई? L की वैल्यू तो क्वांटाइज होती है, L is equal to N H upon two pi.
L क्या होता है? Angular momentum which is equal to M V R. ये हो गई हमारी इक्वेशन नंबर टू, ये है हमारे पास इक्वेशन नंबर वन। अब यहाँ से आपको पता करना है कि भाई रेडियस और एन में क्या रिलेशन है, उसके हिसाब से अल्फा की एक वैल्यू निकालनी है आपको। वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इसका करेक्ट आंसर है थ्री। सॉल्व करना शुरू करते हैं। बहुत ही अच्छा सा सवाल है। देखो यहाँ से फोर्स की वैल्यू आ जाती है, force is equal to minus four mu naught R का क्यूब। अच्छा ये तो मैग्नीट्यूड हमें बस देखना होगा कि भाई इसके मैग्नीट्यूड को आप इक्वेट कर दो हमारे सेंट्रीपिटल फोर्स से, तो मेरे पास वैल्यू आ जाती है four U naught R cube is equal to M V square upon R. साथ में मेरे पास यहाँ से कुछ इक्वेशन आएगी। देखो यहाँ से मैं क्या लिख सकता हूँ, आ, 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 इसको मैं लिख सकता हूँ फोर you not are की power four is equal to M V square. इसी को मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा एम इंटू आर स्क्वायर से और डिवाइड भी कर दूंगा एम इंटू आर स्क्वायर से। तो ये क्या चीज़ बन जाती है, ये बन जाता है हमारे पास M square V square R square upon M R square, है ना, विच इज़ इक्वल टू, अब ये एम वी आर क्या चीज़ थी, N H upon two pi, यहाँ पे उसका स्क्वायर है तो इसका भी स्क्वायर कर दो। This will become N square H square divided by four pi square upon M R square, है ना। और ये क्या चीज़ के बराबर है, ये four, this is equal to four U naught R की पावर फोर। यहाँ से हमारे को दिख जाता है N square is proportional to R की पावर सिक्स, यानी कि N is proportional to R की पावर थ्री, यानी R is proportional to N की power one by three. Alpha की वैल्यू आ जाती है यहाँ से थ्री, हमारे पास three becomes our correct answer. X-rays दो तरह की हम पढ़ते हैं, continuous X-rays and characteristics X-rays. तो कंटिन्यूस एक्सरेज देख लेते हैं। पहली बात तो एक्सरे बनती कैसी है, हमारे पास कोई मेटल होता है उसके ऊपर काफ़ी हाई एनर्जी के इलेक्ट्रॉन्स को फेंकते हैं, उसके कारण वहाँ से एक्सरेज निकलती है। अब किस तरीके से निकलती है वो भी देख लो। मान लो मैंने यहाँ से इस तरीके से कोई इलेक्ट्रॉन को बहुत हाई स्पीड से ऐसे फेंका, इलेक्ट्रॉन के ऊपर फोर्स भी लगेगा, ये अपनी तरफ उसको खींचने की कोशिश करेगा। तो इलेक्ट्रॉन अब यहाँ से इस तरीके से, मान लो उसका कुछ इस तरीके से मोशन होता है, राइट। अब यहाँ पे देखो इसका कुछ ना कुछ एक्सेलरेशन ज़रूर है, इसके ऊपर फोर्स लग रहा है। जब भी कोई चार्ज पार्टिकल एक्सेलरेटेड मोशन करता है तो उसमें से एनर्जी का लॉस हो जाता है। एनर्जी का लॉस किस फॉर्म में होगा, तो वो होता है एक ई एम वेव्स हमें वहाँ से देखने को मिलती है, यहाँ से कोई ई एम वेव्स निकलती है। अब क्योंकि यहाँ पर कोई इनिशियल फिक्स्ड energy level नहीं है, फाइनल कोई फिक्स्ड energy level नहीं है, तो यहाँ पे कोई भी हमारे पास फ्रीक्वेंसी निकल सकती है ना। तो यहाँ पर lambda can be any any lambda. अब यहाँ पे और एक चीज़ देखो, इसकी काइनेटिक एनर्जी इनिशियली के थी, तो यहाँ पर क्या होगा, हमारे पास ये जो फोटॉन की एनर्जी है वो कुछ भी हो सकती है, लेकिन इससे ज़्यादा नहीं हो सकती। तो हमारे पास एक कंडीशन आ जाती है भाई, H C divided by lambda will be less than और इक्वल टू के इनिशियल, ना, के इनिशियल यहाँ से हमने जो इसको देख के भेजा है। तो यहाँ से हमारे पास वेवलेंथ के लिए कंडीशन आ जाती है, wavelength will be more than और equal to H C upon K. यहाँ से हमने जो काइनेटिक एनर्जी देके भेजी थी, इस तरीके से हमें कुछ ग्राफ देखने को मिलता है। और इसका अगर आप स्टडी करोगे तो हमारे पास अलग-अलग वेवलेंथ पे अलग-अलग इंटेंसिटी देखने को मिलती है। तो यहाँ पर वेवलेंथ है, यहाँ पर उसके करस्पॉन्डिंग हमारे पास कुछ इंटेंसिटी है। यहाँ पर वो ग्राफ जो इस तरीके से आएगा वो ऐसा कुछ ऑब्जर्व किया गया है, है ना। यहाँ पर ये वाली जो वैल्यू है ये इंपॉर्टेंट वैल्यू है, इसको क्या बोला जाता है, इसको बोला जाएगा cut off wavelength, cut off wavelength, है ना। तो ये है हमारा lambda cut off. All right, साथ में हम देखते हैं किसी एक पर्टिकुलर वेवलेंथ की वैल्यू पर हमें मैक्सिमम इंटेंसिटी देखने को मिलती है। अब उसके बहुत सारे फैक्टर्स हो सकते हैं, एलिमेंट की भी प्रॉपर्टी हो सकती है, वो सब हमारे काम की चीज़ नहीं। हमें क्या समझना है कि एक हमारे पास कट ऑफ इस तरीके से आ जाती है, उससे कम वेवलेंथ या फिर उससे ज़्यादा एनर्जी की एक्सरे हमें देखने को नहीं मिलेगी। This is it. अब हम देख लेते हैं कैरेक्टरिस्टिक एक्सरे क्या होती है। ये तो कंटिन्यूस है, कंटिन्यूस का मतलब यहाँ से हमें हर एक वेवलेंथ की कुछ ना कुछ इंटेंसिटी मिल रही है, हमें कोई डिस्क्रीट वैल्यू नहीं मिल रही है कि यार यहाँ पर एक ही पर्टिकुलर वेवलेंथ थी, उसके बाद नेक्स्ट यहाँ आ रही है, फिर नेक्स्ट यहाँ आ रही है। हमें सारी देखने को मिलती है, इसलिए इसको बोलते हैं conitnuous x-rays. इस वीडियो की तरह फिजिक्स को बहुत ही अमेजिंग तरीके से पूरी की पूरी फिजिक्स 11th और 12th की कवर करनी है तो आ जाओ Crash Up लर्निंग ऐप पे, link is in the description. अपना ये जेई मंथ का जो कोर्स है उसमें जेई मेन और एडवांस के पूरे के पूरे कॉन्सेप्ट्स, बहुत सारे PYQs, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस, सबको छांट के आपके लिए मैंने बना दिया है। चालीस बयालीस को वीडियोस का ये पूरा का पूरा कोर्स है और दो दो घंटे की क्लासेस होती हैं, आप उनको अपनी स्पीड से देख सकते हो। Link will be in the description. By the way, सारे के सारे कलरफुल जितने भी आपने डायग्राम्स देखे हैं, सारे के सारे Colourful Notes एब्सोल्युटली फ्री हैं। पीडीएफ भी आपको कोर्स पेज पे ही मिल जाएंगी, अ, सीधे गूगल ड्राइव से आप डाउनलोड कर सकते हो। और मेरे Vlogging Channel को भी सब्सक्राइब कर लो। हम मिलेंगे अगले वीडियो में।